Hello Friends, आज हम देखेंगे Transpose of Matrix के बारे में तो Basically Transpose of Matrix होता क्या है तो आपके पाद एक Matrix है Matrix A वो Matrix का जो Row होता है वो बन जाएगा Column और Column जो है वो बन जाएगा Row तो इसको कहते है Transpose of Matrix तो चलिए यह Implement कैसे करना है C में वो देखते है मैं यहां पर देव c++ अब यूज कर रहा हूँ अब कोई भी एडिटा यूज कर सकते हूँ तो hash include stdio.h इसके बाद integer main that mean function पहले तो मझे array declare करना पड़ेगा तो a of matrix declare करना है तो यहां पर 10 और यहां पर भी 10 यह 10 10 क्या है यह 10 maximum size of the matrix है और यह two dimensional matrix है तो r रहेगा रो रहेगा उसका और column रहेगा और साथी साथ मुझे transpose के लिए एक matrix चाहिए तो मैं उसको नाम देता हूँ बी 10 और 10 इसके बाद पहले तो मुझे user से row और column लेना पड़ेगा so printf enter size of matrix A और यहां पैशा विल एक्सेप्ट यहां पैशा विल एक्सेप्ट यहां आप उसके बाद scanf %d, address of r फिर उसके बाद printf enter number of column of matrix T इसके बाद यहां पै कैन और इसके बाद यहां पैश्के पैश्के बाद comma address of c then अब मुझे user से element enter करना है a के तो यहाँ पर मैं रिखूंगा for i equal to 0 i less than r i या फिर less than c first c r plus plus for j equal to 0 j less than r j plus plus और यहाँ पर मैं बुलूंगा printf enter element of matrix a यहाँ पर यहाँ पर यहाँ अभी लिक सकते हैं अगो पर सेंट दी और पर सेंट दी यहां पर मैं कॉमा देखे एक होंगा आई प्लस वन कॉमा जे प्लस वन अगे जो स्टेप से में आपको बताता हूं क्या है पर सेंट दी आइड्रेस ओफ ओफ आई एंड ए ओफ जे तो चलिए पहले इसको रन करके देखता है रन हो रहा है कि नहीं हो रहा है सेंट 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 तो सेंट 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 मैं अपने देखे सेंट ज़िए नाम से सेंट कर सकता हूं मैं आपके देखेंगों से कॉमा आपकोंगे तो सेव कंपाइल कंपाइल होने के बाद फिर से रन रो टू रो एंड त्री कॉलम तो यहां पर देखें ऐसा आएगा हूं तो फॉस्ट फॉस्ट रो वन तू फिर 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 फाइफ और इस तरीके से मेरा टू भाई तरी का मैट्रिक अब हम लॉजिक लिखता है ट्रांस्पोस ऑफ मैट्रिक का लॉजिक क्या होगा 4 I equal to 0 I less than C I plus plus then प्लस प्लस इसके बाद यहां पर ट्रांस्पोस करना है तो ट्रांस्पोस कहां पर सेव करना है बी में तो बी ओफ पर जे अफ जे मैंने क्यूं पहले लिया तो यहां पर लेखे ए मेट्रिक्स का जो रो होता है वो होता है कॉलंब ओफ ट्रांस्पोस मेट्रिक्सके लिए मैंने यहां पर लिया यह और यहां पर मैं लूँगा आय इक्वल cuzus और यहां पर A of J अगर यह आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं फिर से समझाता हूँ यहां पर मैंने J की लिया है because transpose of matrix में पहला जो इसका जो row होता है matrix का वो transpose का होता है column इसलिए मैंने यहां पर J जो है यहां पर है row के लिए यह इदर आ जाएगा ठीक है उसके बाद फिर मैं यहां पर print करने के लिए लिखता हूँ for अब मुझे B को print करना है तो B को print करने के लिए for J J or I is equals to 0 I less than R I plus plus then 4 J equals to 0 J less than C J plus plus और यहां पर मैं क्या print करूंगा प्रिंटेफ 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 टी स्पेस आना जाहिए उसमें इसलिए बैक स्लेश टी और यहां पर बी ओफ प्रिंटेफ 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 यहां पर बैक स्लेश टी नू लाइन के लिए तो यह हो गया हमारा ट्रांस्पोस ओफ मैट्रिक्स का प्रोग्राम तो चलो इसको रन करके देखते हैं कमपाइल रन यहां पर रू टू कॉलम टू तो वान टू ट्री फोर यह देखें वान टू ट्री फोर तो अगर आपको यह समझ में नहीं आ रहा है तो आप मैट्रिक्स एक को भी पहले प्रिंट करके देख सकते हैं तो चलो रेखते हैं यहां पर हम क्या करेंगे मैट्रिक्स को प्रिंट करेंगे तो अब अब एक प्रिंट एफ मैट्रिक्स एक अब एक स्लेश एन अब प्रिंट करने के लिए यही लॉजिक होगा ठीक है तो यहां पर यही लॉजिक टाओ फॉजिक टो यही लिए लेट थेट यही लस Tन symbol then for j equal to 0 j less than r j plus plus okay printf percent d right slash d comma dake a of i a of j original matrix हमारा a में है और b में हमारा transpose of matrix है और यहां पर मैं दोंगा printf percent यहां पर backslash and new line के लिए जैसे नीचे दिया था में तो save और यहां पर यह जो print कर रहे है यह कौन साइट transpose of matrix A है तो यहां पर मैं लिख लोंगा printf transpose transpose of matrix matrix a or backslash n यहां पर सेनकोलर save compile run enter the matrix यहां पर matrix अंत्रेंटर घरोंगा मैं रो 2 कॉलम भी 2 तो 1 2 3 4 यह देखिए यह मैट्रिक्स ते हमारा उसका ट्रांस्पोस यह है तो चलिए अब दूसरा मैट्रिक्स लेते हैं तो यहां पर रो हो जाएगे 2 और कॉलम लेते 3 तो 1 2 3 4 5 6 तो यह देखिए यह हो गया ए मैट्रिक्स और उसका यह हो गया है ट्रांस्पोस ओप मैट्रिक्स थैंक यू